Unhelpful Combetiveness Combetiveness का मतलब होता है आक्रामक व्यवार या फिर लड़ाकूपन तो किसके आक्रामक व्यवार की बात की जारी है? PM Modi के आक्रामक व्यवार की जो की किस बात को लेकर है? Citizenship Amendment Act को लेकर तो Editor ये कहना चाहता है कि साथ Citizenship Amendment Act को लेकर PM Modi जो बाते कह रहे हैं जो आकराम का व्यवहार दिखा रहे हैं वह helpful नहीं है वह unhelpful है यह डिटोरिल जो है यहां तक बात करता है अब देखते हैं पूरी बात को समझते हैं कि PM Modi must address the concerns about the CAA कि Prime Minister नरेंदर Modi को जरूर से जरूर address करना चाहिए address का मतलब होता है किसी को संबोधित करना किसी के बारे में कुछ कहना किसी पर ध्यान देना तो PM Modi must address the concern का मतलब होता है आपकी चिंताएं about the CAA कि CAA को लेकर लोगों के मन में जो चिंताएं हैं उन चिंताओं को संबोधित करना चाहिए किसे PM Modi को instead of का मतलब के बजाए misinterpreting them misinterpret का मतलब होता है किसी चीच की गलत व्याक्या करना तो editorial ये बताता है कि PM Modi जो है उनको CAA की उल्टी सीधी व्याक्या करने के बजाए उसको misinterpret करने की बजाए क्या करना चाहिए जो भी चिंताएं हैं CAA से सम्मदित कि Prime Minister Narendra Modi's statement Prime Minister Narendra Modi's statement that Prime Minister Narendra Modi का वक्तव वे कि The Citizenship Amendment Act Amendment का मतलब होता है संचोधन करना 2019 और CAA कि Prime Minister Narendra Modi का statement कि ये जो हमारा नागरिकता कानून है 2019 या फिर CAA 2019 Intended Intention Intention से बना है Intended Intention का मतलब होता है इरादा तो ये जो हमारा कानून है Intended only to grant citizenship to a certain class of people तो Prime Minister Narendra Modi का कहना है कि ये जो Citizenship Narendra कानून 2019 है इसका इरादा जो है वो सिर्फ ये है Only to grant citizenship नागरिकता प्रदान करना किन लोगों को to a certain class of people किसी एक निश्चित वर्ग के समूह को to a certain class of people certain यानि निश्चित है ना तो किसी निश्चित समूह के वर्ग को नागरिकता प्रदान करना और क्या कहा है प्राइमिस्टर नागरिकता कानून है इसका उद्देश जो है इसका वो यह है कि किसी एक निश्चित वर्ग को नागरिकता प्रदान की जाए ना कि जो है नागरिकता को इनकार किया जाए किसी को भी and not to deny citizenship नागरिकता को इनकार करना नहीं है इसका उद्देश है तो उनका यह जो statement है अब यह देखो यह statement जो है ना यह statement के लिए लगा है is तो उनका जो statement है is factually true तथ्यात्मक रूप से अगर हम देखे हैं तो उनकी जो बात है वो बिलकुल ठीक है accurate है आगे देखते हैं टिटोरिल क्या कहता है कि but his extrapolation but his extrapolation देखो extrapolation क्या होता है extrapolation का मतलब होता है कि आपके पास जो कुछ भी information है उसके आधार पर आप क्या करो भविशी के बारे में अनुमान लगाओ तो उसे बोलते हैं extrapolation मौझूदा जानकारी के आधार पर भविशी के बारे में अनुमान लगाना है तो उसको बोलते है एक्ट्रापॉलेशन अब देखो इस वाकिए को समझना कि यहाँ पर यह हैंस किस तरह से लिका लेकिन उनका यह अनुमान लगाना तो देखो अब यह हैंस जो है कहां से जुड़ा हुआ है यह मैं आपको बताता हूँ यह हैंस जो है उपर से जुड़ा हुआ है कहां से कि प्राइमिश्टर नरेंदर मोदी ने अपना वक्तव भी दिया है कि साहब हम क्या करना चाहते हैं कि सिर्फ एक किसी निश्चित वर्ग को जो है नागरिकता देना चाहते हैं हमारा यह उद्देश नहीं है कि जो है लोगों को जो है नागरिकता देना मना कर दिया जाए तो उनका यह जो कथन है हैंस तो आगे जो है प्राइमिश्टर नरेंदर मोदी कहते हैं यह बात उन्होंने कही इसके आगे और कहते हैं हैंस इसलिए the acts critics की इस कानून की इस act की जो निंदा करने वाले हैं जो आलोचक हैं are misinformed वे जो है उनको जो गलत जानकारिया है उनके पास are misinformed is unfounded तो इस प्रकार से उनका यह जो extrapolation है ना अब यह देखो extrapolation के लिए आया यहां पे तो उनका यह जो अनुमान है उनका जानकारियों के आधार पर जो भविशी के बारे में अनुमान व्यक्त करना है कि वह critics जो है उनको गलत जानकारिया है तो उनका यह जो extrapolation is unfounded इस extrapolation का कोई आधार नहीं है and misleading और उनका यह जो extrapolation है यह लोगों को mislead करने वाला है गुमराह करने वाला है यह editorial जो है यहां तक बात करता है आगे देखते हैं the concern expressed by many is not that it allows citizenship to people escaping persecution from neighboring country अब देखो ज़्यादा तर लोगों ने जिन लोगों ने इसका विरोध किया है CAA का Citizenship Amendment Act का वो विरोध इस बात के लिए नहीं किया है the concern जो चिन्ताएं अभिव्यक्त की गई है काफी लोगों के द्वारा is not that वो चिन्ताएं यह नहीं है it allows कि यह बिल जो है permission देता है नागरिक्ता की उन लोगों को escaping persecution persecution का मतलब होता है सताय हुए लोग कि आपके साथ जाती या धर्म या आपके राजनितिक विश्वास के कारण जो है आप पर जुल्म किया गया आपको सताय गया तो इसका मतलब है आप पर्जी क्यूट किया गया तो escaping मतलब बच के भाग रहे है तो वे लोग जो की बेचारे सताय हुए है और बच के भाग रहे है है ना पर्जी क्यूट हुआ है उनको from neighboring countries कहां से persecution हुआ है कहां सताय गए है वो अपने पडोसी मुलकों में भारत के पडोसी मुलकों में from neighboring countries तो CAA का विरोध करने वाले इस बात को नहीं कहते कि आप जो है काफी लोगों के द्वारा जो चिंताएं व्यक्त की गई हैं, वो ये चिंताएं ये नहीं है, कि इस कानून के माध्यम से हमारे पडोसी मुल्क के जो भी सताय हुए लोग हैं, उनको नागरिक्ता प्रदान की जाएगी, नहीं, on the contrary, इसके विपरीत में, the fundamental opposition, कि CAA का ये जो opposition क किया जा रहा है, उसका fundamental, fundamental मतलब उसका basic क्या है, उसका आधार, मतलब उसका basic, उसका विरोध हो रहा है, वो इसली हो रहा है, fundamental opposition, प्राथमिक विरोध जो है, वो ये है, कि मूल विरोध जो है, वो ये, कानून का to the law, is that, वो ये, it does so in a discriminatory and inadequate manner, कि ठीक है, सताय हुए लोगों को आप नागरिक्ता प्रदान करो, लेकिन इस कानून के माद्यम से सताय हुए लोगों को नागरिक्ता प्रदान की जा रही है, it does so, यह करता है, यह कानून ऐसा करता है, यानि कि कुछ लोगों को नागरिक्ता प्रदान करता है, in a discriminatory, discriminatory का मतलब होता है, भेद भावपुर and inadequate manner inadequate मतला आपर याप यानि कि इसमें जो है नागरिक्ता जिन लोगों को दी जाएगी कुछ सिमित लोगों को दी जाएगी और कुछ लोग जो है उनको नागरिक्ता नहीं दी जाएगी भले ही उनको जो है पडोसी मुल्क में परतालित किया गया हो तो इस प्रकार से ये जो CAA है इस बिल के बारे में इसा कहना है काफी लोगों का कि साब ये discriminatory है भेदभाव से बरा हुआ है अगर आप नागरिक्ता देना चाहते हो सताय हुए लोगों को तो किसी धर्म के आधार पर क्यों है सभी लोगों को क्यों नहीं ये डिटोरिल जो है बात करता है कि मुख्य विरोध जो है लोगों का वो ये है ये विरोध नहीं है लोगों का कि ये जो है कुछ लोगों को जो है नागरिक्ता अप्रदान करता है नहीं ये जो है किसी पर्टिकुलर धर्म के आधार पर लोगों में विभेद करता है, ये लोगों का जो है CAA को लिकर विरोध है, आगे देखते हैं रिटोई लोगों और क्या बात करता है कि The CAA introduces a religious test in classifying victims of persecution, persecution मतलब वही प्रताडित लोग, सताय हुए लोग जिन पर जुल्म किया गया victim यानि तो CAA introduces CAA के माध्यम से हम जो क्या introduce करना चाहते हैं, किस चीज को लाना चाहते हैं, CAA के माध्यम से एक नई चीज introduce होती है, वो है dharmic test, religious test in classifying victims of persecution कि भाई, ये क्या करता है CAA जो है एक dharmic test, अगर CAA को अगर हम माने पूरी तरीके से तो इसकी माध्यम से क्या होगा आपको एक dharmic test से गुजरना होगा in classifying victims of persecution कि सताय गए लोगों का, यानि कि जो पीडित लोग हैं, जिनकों की सताय गया है CAA क्या करता है उनको classify करता है उनको वर्गी करत करता है धर्म के आधार पर तो इस प्रकार से वर्गी करत करना and granting them citizens और इस प्रकार से धार्मिक test के आधार पर लोगों को, पीडित लोगों को जो है वर्गी करत करने के बाद में उनको नागरिकता प्रदान करना and granting them citizenship in a secular republic और secular republic भारत के लिए कहा गया है कि साव हमारा जो भारत का जो गनतंत्र है जो रिपब्लिक है हमारा वह है धर्म निर्पेक्ष है secular है तो editorial ये कहना चाहता है कि ये मूल चिनता है कि CAA जो है एक धार्मिक test करता है उन लोगों का परिक्षन करने के लिए जो की पीडित किये गए है और जो है उनको नागरिक्ता प्रदान करता है एक ऐसे देश में जो की धर्म निर्पेक्ष है ये एक objection का point है the one strand of opposition यहाँ पे strand का मतब है एक और पहलू एक और पहलू जो इस CAA का विरूद किया जा रहा है वो ये किनके द्वारा विरूद किया जा रहा है among indigenous communities indigenous मतब होता है native मूल स्वदेशी या फिर देशी तो among indigenous communities in the north eastern states की भारत के जो उत्तरपूर्व के राज्य है उन राज्यों के जो मूल लोग है मूल वहां के जो रहने वाले है उन लोगों के द्वारा ये जो CAA का विरूद किया जा रहा है एक पहलू ये भी बनता है उसका वो इसलिए किया जा रहा है अभी देखो ये यहां से और यहां तक ये क्या है? कॉमा टु कॉमा ब्रेकिट में लिखी हुई ये बात तो the one strand of opposition is indeed against granting citizenship rights to anyone तो एक जो विरोध का पहलू है वो ये वास्ताव में इस indeed against किसके खिलाफ है वो? granting citizenship नागरिक्ता प्रदान करने के खिलाफ है rights to anyone कि नागरिक्ता के अधिकार किसी को भी न दिये जाएं ऐसा भी कहना है कहां कुछ North Eastern Communities है उन लोगों का ऐसा भी कहना है तो एक पहलू ये भी है regardless of religion चाहे वो व्यक्ती किसी भी धर्म का क्यों न हो regardless regardless मतलब कि इस बात की परवा किये बिना regardless of religion कि आप religion फिलिजन को भार में जाने तो religion की परवा किये बिना ही एक पहलू CAA के विरोध का जो कि North Eastern State के दौरा किया जा रहा है वो ये कि granting citizens फे प्राइट स्टू एनिवर कि नागरिक्ता के अधिकार जो है वो प्रदान ही न किये जाए किसी को भी न दिये जाए चाहे वो किसी भी धर्म का हो आगे देखते हैं जिटेट और क्या बात करता है कि Mr. Modi appeared to be eager eager का मतलब होता है अत्यदिक उत्सुक होना appeared मतलब प्रतीत होना कि Mr. Modi appear to be eager कि Mr. Modi जो है नरेंदर Modi जो है वो बहुत ज़्यादा excited बहुत ज़्यादा उत्सुक प्रतीत होए किस चीज के लिए to pacify them to pacify them शाम्त करने के लिए to pacify them यह जो नौर्थ इस्टन के लोग जो है विरोध कर रहे है बहुत ज़्यादा है उनको शान्त करने के लिए pacify का मतलब होता है किसी की गुस्से को बहुत ज़्यादा कोई आकरमक हो रहा है तो उसको ठंडा करना to pacify them तो Mr. Modi appear to be eager to pacify them कि Mr. Narendra Modi जो है वह है उन लोगों को शान्त करने के लिए अत्यदिक उत्सुख प्रतीत हुए as he should be और उनको होना भी चाहिए by reiterating यह कहते हुए यह दोहराते हुए reiterate बहुत important शब्द है reiterate start लगा लेना retreat का मत्तब होता है दोहराना इसी भी चीज़ को जो है repeat करना उसको बोलते है retreat तो Mr. Modi जो है उन लोगों को शान्त करते हुए प्रतीत हुए as he should be और उनको होना भी चाहिए by reiterating और ऐसा करते हुए कैसे प्रतीत हुए दोहराते हुए by reiterating that safeguard safeguard यानि सुरक्षा के उपा है that safeguards are being included in the law to protect the cultural and linguistic rights of indigenous groups अब देखो कि ये जो नौर्थ इश्टन लोग है भारत के जो नौर्थ इश्टन लोग है इनको क्या लगता है कि यार आलतु फालतु लोग किसी भी देश से अगर आएंगे तो वो क्या करेंगे हमारे उपर एक तरीके से क्या हमारे उपर कबजा करने का प्रयास करेंगे हमारी संस्कृति को नश्ट करने का प्रयास करेंगे तो इस तरह का उनको जो खत्रा लगा हुआ है तो उस खत्रे को Mr. Modi ने शांत करने के लिए जो है दोहराई क्या बात दोहराई कि साफ हमने उचित उपाई किये हैं हमने safe guards are being included कि सुरक्षा के उपाई जो है being included शामिल किये जा रहे हैं पैसी में बना हुआ ये बाकि are being included कि सुरक्षा के उपाई भी शामिल किये जा रहे हैं in the law इस कानून में to protect रक् भाशा संबंदि अधिकार और उनकी संस्कृति से संबंदित अधिकारों की रक्षा करने के लिए इस कानून में जो है सेफ़गार्ड यहना सुरक्षा की उपाई भी शामिर किये जा रहे है When it comes to addressing the legitimate and well-founded concerns of constitutional experts ठीक है वही एक तरह के से क्या किया कि North Eastern के जो लोग है उन्होंने जो अपनी बातें उठाई उन्होंने जो विरोध दर्ज कराया उनको शांत करने के लिए तो है Mr. Modi ने अपनी बातों को फिर से दो रहा है लेकिन कुछ constitutional expert की हमारे जो समविधान के जो expert है उनका क्या कहना है वही हमारा समविधान कहता है कि भारत एक धर्म निर्पेक शिराज है यानि कि धर्म के आधार पर हम किसी से भी भेदभाव नहीं करते तो constitutional expert समविधान जो विशेशग है उनका ये मानना है कि ये जो CAA है, ये CAA क्या करता है कि धर्म के आधार पर लोगों में भेधभाव करता है तो इसलिए इस कानून में शंशोधन किया जाना चाहिए या इस कानून को निरस्त किया जाना चाहिए लेकिन जब ये बात constitutional expert उठाते हैं तो उन पर मिश्टर मोधी अपनी पृतिकरिया ठीक तरह से व्यक्त नहीं करते हैं जब बात आती है, when it comes to addressing, समाधान करने की, संबोधित करने की, the legitimate, legitimate मतलब कानून, कानूनी and well-founded, well-founded मतलब जिसका अच्छा आधार हो, concerned, चिन्ताएं, यनि की समवेधानिक विशेशग्य जो हैं, उनकी कानूनी और बहुत ही well-founded है उनकी मतलब तरक के आधार पर खरी उतरने वाली जो चिन्ताएं हैं, उनको अगर समाधान करने की बात आती है, और कौन की चिन्ताएं हैं, the opposition, विपक्ष की जो चिन्ताएं और कई अनिराज्य सरकार की जो चिन्ताएं हैं, CAA को लेकर, समवेधान के जो विशेशग्य हैं, उनकी जो चिन्ताएं इस कानून को लेकर, he tends to turn unhealthfully combative he tends, तो उनकी ऐसी प्रवत्ती है, tend का मतलब होता है tendency, tendency का मतलब होता है प्रवत्ती होना या रुजान होना तो जब इन सब लोगों की बात आती है, और जानिकी समवेधान के जो विशेशग हैं, या फिर अपोजिशन के लीडर हैं, अपोजिशन के नेता हैं, या पूरा विपक्षिदल हैं, या फिर कई स्टेट की गवर्वर्मेंट हैं, वे जब अपनी चिन्ताएं व्यक्त करती हैं, हैं और उनकी चिन्ताएं कानूनी हैं, और उन चिन्ताओं का परियाप्त आधार है, तो प्राइमिश्टर नरिंदर मोधी उनको ठीक तरह से अभिव्यक्त उनकी चिंताओं का जो है समाधान नहीं करते He tends, उनकी ऐसी प्रवत्ती है To turn, वे बदल जाते हैं To turn, वे पलट जाते हैं Unhelpfully combative Unhelpfully मतलब एक तरीके से सहायता करनी चाहिए आपको कि इनकी अगर वास्तों में कानूनी है अगर इनकी चिंताओं तो उनका समाधान करना चाहिए लेकिन आप उनकी help तो नहीं करते उल्टे combative हो जाते हो अपना आक्रामक व्यवहार प्रदर्शित करते हो लड़ाकूपन प्रदर्शित करते हो तो यह एडिटोर्यल जो है यहां तक बात करता है आगे देखते हैं कि इफ मिश्टर मोदी and his colleagues अगर उनको वास्तों में इस बात से लगाओ है इस बात की चिंता है कि वास्तों में गलत सूचनाए जा रही है जो लोग विरोध कर रहे हैं उनके पास गलत सूचनाए जा रही है अगर ऐसा उनको लगता है वास्तों में तो यह जो मिश्टर मोदी है उनको जरूर से जरूर पहुचना चाहिए तो देख क्रिटिक्स आलोचकों से उन्हें समवाद करने की कोशिश करनी चाहिए आलोचकों तक पहुचना चाहिए आलोचकों की help करना चाहिए rather than disparage them disparage का मत्तब होता है किसी का अपमान करना है किसी को criticize करना है किसी का अपमान करना उसको बोलते है disparage करना तो critics जो है उनको अपमान करने की बज़ाए rather than rather than मतलब के बज़ाए तो Mr. Modi और उनकी team को क्या करना चाहिए उन critics तक उन आलोचकों तक पहुचना चाहिए उनकी बात को सुनना चाहिए ना कि जो है उनका अपमान करना चाहिए ये editorial जो है यहां तक बात करना चाहिए ना कि उनको criticize करना चाहिए instead कि बज़ाए party functionaries have latched on अब देखों ये काम तो उनकी करना चाहिए कि Mr. Modi को और उनकी team जो है उनको क्या करना चाहिए आलोचकों की बातों को धंक से सुनना चाहिए ना कि उनको criticize करना चाहिए जबकि हुआ क्या है इसके बज़ाए जबकि हुआ क्या है party functionaries party functionaries का मत्तब है party के जो लोग है एक तरीके से BJP party के लिए कहा जा रहा है कि BJP party के जो कारे करता है BJP party के जो राजनेतिक लोग है have latched on L-A-T-C-H latch on क्या मतलब होता है latch on का ये पूरी एक phrasal verb है latch on इस latch on का मतलब होता है to begin to understand something समझना किसी चीज को इसके बज़ाए क्या है कि party के जो राजनेता है party के जो कारे करने वाले लोग है have latched on to the situation वे इस परिष्थिती को जो है समझते हैं एसा समझा है उन्होंने इस परिष्थिती को as yet another opportunity वयानि कि वर्तमान में जो परिष्थिती चल रही है CAA को लेकर तो बीजेपी parties के जो functionaries है वे इस परिष्थिती को एक अन्य आवसर की तरह लेते हैं as yet another opportunity एक अन्य आवसर की तरह लेते है for political propaganda राजनेतिक परचार परसार करने के लिए propaganda मतलब होता है एक तरीके का परचार परसार करना है तो एक तरीके से एजिटोर ये कहना चाहता है कि साभ ये जो बीजेपी party के कारे करता है या फिर राजनेतिक लोग है यह वरतमान situation को समझने की बज़ा है इसको समझना चाहिए उन्हें तो इसको समझने की बज़ा है वो क्या करते हैं इस परिस्थिति को एक अन्यावसर के रूप में लेते हैं और अपनी party का परचार प्रसार करते हैं ए communal one at that ए communal one at that एक सांपरदाइक रूप में ए communal one at that and launched a marathon monologue और उन्होंने क्या किया एक तरीके से इसको सांपरदाइक बनाते हुए इस परिस्थिति को सांपरदाइक बनाते हुए launch कर दिया है launch का मतब किसी भी चीज की शुरुआत कर देना ए मेरा थन मेरा थन तो जानते हैं कोई भी लंबी दोड़ उसको बोलते हैं मेरा थन और monologue monologue का मतब होता है एक अलाप monologue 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 का मतब एक अलाप जैसे कोई नाटक होता है तो उस नाटक में क्या है एक ही व्यक्ति जो है सुरु से लाश्ट तक बोलता है वह ही कई लोगों की आवाज है कई लोगों की अभीनाय करता है उसके लाभ़ कोई दूसरा व्यक्ति नहीं होता तो editorial ये बताना चाहता है कि BJP Party के जो राजनिती कारे करता है वो सिर्फ अपनी ही अपनी बोले जा रहे हैं अपना ही अपना राग अलापे जा रहे हैं विपक्ष के लोग क्या कहते हैं समविधान के विशेशक के क्या कहते हैं अन्य राज्यों की सरकारे क्या कहती है, उनकी बात उनने सुनाई दिए जारी, यानि कि अपनी बात का एक तरीके से उन्होंने मेरा थन बना के रख दिया है, अपनी पार्टी का प्रचार करने का हाना, और इस बात को जो एक तरीके का communal रंग दे दिया है, यह एडिटोरियल प्रावधान, बीजेपी की हिंदू तो फिलोसोफी जो है, हिंदुत्व का जो बीजेपी का दर्चन है, यानि कि एक तरह से क्या है, हिंदुत्व सपोर्ट वादी जो पार्टी है, बीजेपी, उसको अगर प्रतिविंबित करता है, C.A. अब देखो यह समझना है यहाँ इस्ट्रामेन शब्द का क्या मतलब है, यह पूरा की पूरा एक वर्ड है, आर्ग्यूमेंट की विशिस्ता बताने के लिए लिए है, हमने किसको इस्ट्रामेन को, देखो इस्ट्रामेन आर्ग्यूमेंट क्या होता है, इस्ट्रामेन आर्ग्यूमेंट जो है, एक ऐसा तर या फिर कोई भी दावा जिसकी कि आप खोज करते हो ताकि जो है आप अपने दावे को बहतर सावित कर सको तो एडिटोरिल बोलता है कि CAA के खिलाफ जो विरोध किये जा रहे हैं उन विरोधों को जवाब देने के लिए जो आर्गुमेंट जो इस्ट्रामेन आर्गुमेंट अब जो प्रबल बना देना किसी चीज को जो चीज पर जोड़ देना बल देना तो यह एडिटूररिल केंता है कि भाई यह जो CAA के खिलाफ जो विरोध किये जा रहे हैं उन विरोधों को आप ठीक तरह के जवाब न देंके हैं तो एक तरीके से तो क्या है कि CAA के माध्यम से, CAA के प्रावधानों के माध्यम से जो है, BJP की हिंदुत आइडियोलोजी जो है, वो पृतिबिम्बित होती है, तो ये जो तर्क CAA के खिलाफ जो लोग विरोध कर रहे हैं, उन विरोध करने वाले लोगों के खिलाफ, जो BJP पारटी के दोरा जो तर्क दी जाते हैं, वह दुबारा से इस हिंदुत आइडियोलोजी को और अधिक इसपष्ट करते हैं, ये डिटोरिल जो है बात करता है। एक सजेशन, एक सुझाओ ये दिया जा रहा है, एक सुझाओ ये निकल के आता है, कि क्या है कि CAA का काफी लोगों के दोरा विरोध किया जा रहा है, BJP पारटी के मेंबर जो है, उन विरोध करने वालों का विरोध कर रहे हैं, तो इसके मादने में से एक ऐसा सुझाओ दे कि लोगों को जो सताए गये हिंदू हैं सिक्क हैं बुद्ध हैं बुद्ध धर्म के लोगं या क्रिस्टीयन् अल्प संख्यक फ्रॉम पाकिस्तान जबकि ऐसा है नहीं कहां कहां से फ्रॉम पाकिस्तान अफगानिस्तान एन बांगलादेश विच दे आर नौट देखो एक सुझाओ जो प्रतीत हो रहा है एक जर्नत धारणा जो फैल रही है न जिसको फैलाने का प्रियाश किया जा रहा ह हैं वह हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, क्रिश्चियन, अल्प संख्यक जो की पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से या बांगलादेश से हैं उनको भारत में शरण देने के खिलाफ है नहीं CAA के अपोनेंट्स जो हैं वे इन लोगों को शरण देने के खिलाफ नहीं है वे इन भी तो जो है CAA के माद्यम से जो है आप अगर वो भी पर्जीक्यूट हो हैं तो उनको भी नागरिक्ता देनी चाहिए न यह है उनका मुख्य विरोध जबकि BJP पार्टी का जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उसके माद्यम से यह प्रचार परसार यह संदेश जो है की कोशिश की जा रही है हिसाब CAA का जो विरोध करने वाले हैं वह हिंदू, सिख, बुद्ध, जेन और इन लोगों को जो नागरिक्ता देने के विरोध में जबकि ऐसा नहीं है विच देयार नौट यानि की ऐसा नहीं है The C.A.S. rational, rational का मतलब होता है logic, आपका तर्क का आधार क्या है, आपका basis क्या है The C.A.S. rational is that these countries have a state religion, अब देखो C.A.A. जो Citizenship Amendment Act है उसका ओचित्ति क्या है, उसका आधार है, वो ये, कि साब ये जो countries है, कौन-कौन सी countries कि पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, और बांग्रादेश है, है हो, इन countries में है, क्या, ए, state religion State religion का मतलब होता है, कि कोई भी राज, या फिर कोई भी देश, एक particular धर्म को मानता है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और खास करके बांग्रादेश की, तो इन countries में जो है, इनका अपना एक धर्म है And religious minorities face prosecution, और इन देशों में, जो भी लोग अलपसंख्यक हैं, यानि कि जो लोग उस state religion को नहीं मानते हैं यानि कि पाकिस्तान, अफगानिस्तार और बांग्रादेश का जो state religion है, जो उनके देश का धर्म है, उस धर्म को जो लोग नहीं मानते हैं यानि कि जो लोग अलपसंख्यक हैं, उनको क्या किया जाता है, प्रतालित किया जाता है, वे जो है, जुल्म सहते है तो यह एडिटरियल बोलता है, कि इन देशों में जो भी लोग धर्मिक रूप से अलपसंख्यक हैं, उनको जो है, उनको जो है, जुल्म किया जाता है आगे देखते हैं डिटरियल क्या बात करता है लेकिन एडिटरियल बोलता है, कि जुल्म करना, सताना किसी को, need not be, आवशक नहीं है, कि वह जो है, धार्मिक ढंग का ही हो वही सताया जो है, धार्मिक रूप से ही जाए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, अन्य कई आधारों पर सताया जा सकता है बट, persecution, कि यह जो जुल्म किये जाते है, need not be, जरूरत नहीं है, only religious in nature कि सताना जो है, सिर्फ धार्मिक प्रकरति का ही हो for example के तोर पे डिटरियल आगे बताता है, कि इन स्री लंका, स्री लंका में अगर हम देखें tamils have suffered in the hands of the establishment and the dominant singhala कि tamil लोग जो है, स्री लंका में, उनको जो है, जहेलना पड़ा है, सफर करना पड़ा है, परेशानी जहेलनी पड़ी है in the hands of, किनके हातों, the establishment and the dominant establishment कि वहाँ पर जिन लोगों का सरकार है, उनके द्वारा या पिर जहाँ पर जो लोग dominant है, dominant का मतल होता है, जिनका प्रभाव है खास करके singhala community, यहाँ पर यह जो singhala communities है यह स्री लंका में, स्री लंका में क्या है, कि singhala communities जो है वो एक प्रभावशाली majority है उनकी, तो वो क्या करते हैं, एक तरीके से tamil लोगों को सताते हैं, तो यह editorial बात करता है, कि जरूरी नहीं है, कि धर्म के आधार पर ही बेदभाव किया जा है बेदभाव करने के या फिर सताने के वो कई तरीके हो सकते हैं, कई रूपों में सताय जा सकता है आगे देखो, editorial बात क्या करता है, कि moreover, Islamic sect, sect का मत्त होता है, संपरदा है moreover, इससे भी ज़्यादा, Islamic sect जैसे कि Shia, अब यह जो इसलाम धर्म है, इसके भी काफी चोटे-चोटे संपरदा है जैसे हिंदु धर्म है, या फिर अन्य धर्म कई भागों में बटे होते हैं, इसी तरह से क्या है कि एक तरीके से यह जो इसलाम धर्म है, यह भी सुन्नी, शिया, अहमदिया, इन भागों में बटा हुआ है तो एडिटोर्ल क्या कहता है, कि moreover, इसलाम से संपरदा हैं, जैसे कि शिया है, या फिर अहमदिया है, या फिर इसके लावा, और कुछ ऐसे भी तो लोग हैं, जो किसी धर्म में विश्वास नहीं करते और द Noise, पाकिस்तान, बंगला देश, आफगानिस्तान की, जो हमने बात की हिए न, इन देशों में यदि शिया धर्म के मानने वाले हैं, या फिर अहमदिया धर्म के मानने वाले हैं, या फिर जो लोग किसी भी धर्म में विश्वात नहीं करते हैं, उनको भी अटेग जहन उनको भी जर्म से ना पड़ा है इन थी थी कंट्री इन तीन देशों में तो इन जिन लोगों को जर्म जर्णना पड़ा है न यह जो शिया अहमधिया और नौन बिलिवऱ् लोगे ऑर डिनाइड इनको मना किया गया है the benefit कि इनको जो है फाइदा नहीं मिलेगा under the CAA, CAA के प्रावधानों के तायर for non-logical reason और इसका कोई जो है उचीत तर्क आधार भी नहीं दिया गया है कि भई आप कहते हो कि हम पीलित या सताय गए लोगों को जो है नागरिकता देना चाहते हैं तो जैसे कि अगर हम बात करें तो यह तो जो है शिया है, अहमदिया है, non-believers है इन लोगों को क्या, अगर इन लोगों पर अत्याचार किये है और हुए है, have come under attacks इन पर आकरमन हुए है इन countries में लेकिन हमारा CAA जो है वो डिनाई करता है, इनको मना करता है कि जो है, CAA के जो प्रावधाने वो इन लोगों को जो है, नागरिकता नहीं देते आगे देते हैं, आगे देखते है कि the explanation that the current CAA कि यह व्याख्या, है ना the explanation that the current CAA is only remeding a grievance left over, left over का मतलब है जो छोड़ा गया, जो छोड़ दिया गया left over by partition is unconvincing तो अब देखो, एक व्याख्या यह दी जाती है, सरकार के दोरा कि यह व्याख्या, that the current CAA कि वर्तमान में यह जो CAA बिल है, यह CAA जो कानून है is only remeding यह सिर्फ कर रहा है, क्या कर रहा है उपचार कर रहा है, remedy का मतलब उपचार करना एक grievances उन कश्टों का उपचार कर रहा है उन शिकायतों का उपचार कर रहा है जो की बच्ची हुई है, जो कश्ट जो की बच्ची हुई है किसके माध्यम से, यह जो partition हुआ था यानि कि देश का जो बटवारा हुआ था भारत-पाकिस्तान का एक तरीके से जो बटवारा हुआ था तो उस बटवारे का दर्द जो काफी लोगों को सहना पढ़ रहा है उसका उपचार करने की कोशिश की जा रही C.A. के माध्यम से तो यह जो तर्क है, एक्स्प्लेनेशन यह जो एक्स्प्लेनेशन है, इस बात से राजी होना कटिन है देखो, कन्विन्सिंग का मतब है कोई भी एसी बात जिसको से कि आप राजी हो जाओ, जिससे आप सहमत हो जाओ उसको कहेंगे कि हाँ साब, यह लोजिक जो है, यह जो एक्स्प्लेनेशन CAA के लिए दिया जा रहा, यह अनकन्विन्सिंग है, यह इस बात से राजी नहीं हो जा सकता इस तरक से, अफगान रेफिजीज, अफगान शरनार्थी पड़ रहा है, उस उन लोगों को जो है, आफगान शरनार्थी कहां से आगए, अफगान रेफिजी, अफगान शरनार्थी, जो है, शुट नोट हैव क्वालिफाइट, उनको जो है, पास नहीं होना चाहिए, बाइट रिजनिग, अगर आप यह लोजिक अप्लाई करते हो वास्तिक्ता में, अब देखते हैं, बड़ी इसी लाइन को कि क्या एडिटोरिस के माध्यम से कहना चाहता है, कि वास्तों में, कि अब पॉपिलर सस्पिशन का मतलब होता है, शक, संदेह, कि सरकार के जो इंटेंशन है, उन इंटेंशनों पर यह जो शक जाता है, यानि कि जो लोग विरोध कर रहे हैं, CAA का, तो वे सरकार का यह जो इंटेंशन है, उस पर अगर शक कर रहे हैं, the popular suspicion of the government intention, ड्रास, ड्रा का मतलब होता है, खीचना, यानि कि CAA का जो विरोध करने वाले हैं, वो क्या देखते हैं, वो देखते हैं, सरकार का इरादा है, सरकार की इरादे पर शक करते हैं, तो वो इसलिए करते हैं, जो शक का इरादा है, वो ड्रा होता है, वो इसलिए होता है, from its political rhetoric, कि BJP सरकार जो है, वो क्या करती है, अपनी राजनितिक भाशन बाजी, rhetoric बहुत इंपोर्टेंट शब्द है, रेटोरिक, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, रेटोरिक, रेटोरिक मतला होता है, शब्दा डंबर करना, उचे-उचे बोल करना, भाशनवाजी करना, तो यह जो भाशनवाजी BJP पारटी के लोग कर रहे हैं, and the link, और एक link, किन के ब link है, that it's functionalist, कि BJP के function करने वाले, BJP के जो राजनेतिक लोग हैं, repeatedly check, repeatedly मतलब बार बार देखते हैं, तलाज करते हैं, देखते हैं, किस चीज को to forge, forge का मतलब होता है, create करना, या फिर निर्मित करना, तो यही editorial जो है कहना चाहरा है, हिसाब CAE का जो विरोध करने वाले हैं, उ वो क्या है, मतलब एक तरीके से क्यों शक नजर आता है, उनको नजर आता है, कि यह जो राजनितिक भाषनभाजी, लगातार BJP Party के functionaries के द्वारा की जा रही है, और एक link जो उनको दिखाई देती है, कि इनके बीच में, National Register of Indian Citizens के बीच में, और CAE के बीच में, जो की बार- अनुनिर्मित होने जा रहा है, तो आप अपने तरक रखो वहाँ पर, तो उसको कहेंगे, lay out करना है ला, तो critics have laid out, तो critics जो है, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने क्या बाते रखी है, their concerns, उन्होंने अपनी चिंताएं रखी है, regarding the CAA के संदर्व में, it is the government, अब ये सरकार है that needs, अब सरकार को जरूरत है to explain its position, कि सरकार CAA के संबध में अपने position को अपने पहलू को प्रदर्शित करे, by repeatedly misinterpreting the concern, कि बार बार ये चिंताएं, जो कि CAA के विरोध करने वालों के द्वारा प्रदर्शित की जा रही है, उनकी गलत व्याक्या करके, the government betray, government प्रकट करती है, यहाँ पर betray का मतलब है, बिना इरादे के प्रकट कर देना, अंचाहे प्रकट करना, and unwillingness, unwillingness का मतलब होता है, अनिचुक, to engage on the issue, engage का मतलब शामिल होना, कि बार बार जो है, लगातार, जो चिंताएं CAA के विरोध करने वालों द्वारा प्रकट की जा रही है, उनकी गलत व् इतोरियो, quickly जो है, हम vocab देख लेते हैं, इसकी पूरा PDF, description से आप डाउनलोड कर लें, इसका, combativeness मतलब, आकराम के व्यावार, extrapolation मतलब, मोजद्वा जानकारी के आधार पर अंगमान लगाना, persecution मतलब, उत्पिलन करना, सताना, इसके बाद है contrary, contrary का मतलब होता है, किसी को criticize करना, या फिर अपमानित करना, latch on, latch on का मतलब होता है, समझना है, to begin to understand something, monologue का मतलब होता है, एक अलाव, जिस एसा नाटक, या एसी बाद, जिस पर एक ही व्यक्ति बोलता चला जाए, instrument, ये एक नया शब्दा आया है, बहुत अच्छा, instrument, इसका मतलब होता है, कि an argument that is invented in order to win or create an argument, कोई भी तरक, किसी तरक को काटने के लिए जब आप कोई तरक खोशते हो, तो उसको बोलते है, instrument, आगे देखते है, accentuate, accentuate का मतलब होता है, किसी बात को जोर देकर और अधिक इसपश्ट करना, ये ना उसको बोलते है, accentuate, rational का मतलब होता है, और चित्ति, य इसका मतलब होता है, बनाना, या फिर विक्सित करना, या फिर निर्मित करना, इसके बाद है, बिट्रे, यहाँ पर बिट्रे, एक तो बिट्रे का मतलब धोका देना भी होता है, लेकिन यहाँ पर बिट्रे का मतलब है, unintentionally revealed है, अंचाहे बात को प्रकट करना, तो ये था हम हमारा आज का एडिटोरियल